नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, जैसे कि आपको पता है हमने काव्यशास्त्र के 200 बहुत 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 महत्वपूर्ण प्रश्न करने हैं। ये मैंने कलेक्शन एक बुक में से ली है और बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, इन्हें हम डिटेल से करने की कोशिश करेंगे। प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। प्रथम प्रश्न है, काव्य की परिभाषा का प्रश्न किसके विवेचन से संबंधित है? तो वो है काव्य की आत्मा के। काव्य का शरीर किसे माना जाता है? शब्द और अर्थ को काव्य का शरीर माना जाता है। वैसे मुख्य शब्दों को ही माना जाता है। भरत मुनि ने किसे काव्य की आत्मा माना? रस को। आचार्य भरत मुनि, जिनका नाट्यशास्त्र बहुत प्रसिद्ध है। आचार्य विश्वनाथ ने काव्य की आत्मा माना है रस को। काव्य की आत्मा रस है। दंडी और भामा ने अलंकार को, इनका अलंकार संप्रदाय भी है। केशव ने किससे माना है काव्य की आत्मा? अलंकार को ही। तो दंडी, भामा और केशव ने किसे? अलंकार को। आचार्य कुंतक ने वक्रोक्ति को, वक्रोक्ति संप्रदाय या सिद्धांत किसका हुआ? कुंतक जी का। वामन का रीति संप्रदाय है, तो वामन जी ने काव्य की आत्मा किसे माना? रीति को। और ध्वनि संप्रदाय है आनंदवर्धन जी का, ध्वनि लोचन लिखा। काव्य के कितने पक्ष हैं? दो, अनुभूति पक्ष और अभिव्यक्ति पक्ष। अलंकार, वक्रोक्ति और रीति संप्रदायों ने काव्य के किस पक्ष पर जोर दिया है? वो जोर दिया है अभिव्यक्ति पक्ष पर, यानी कि बाह्य शरीर पर किस तरह की अभिव्यक्ति होनी चाहिए उस पर ध्यान दिया है। रस संप्रदाय काव्य के किस पक्ष की प्रधानता में किस पक्ष की प्रधानता है? वो है अनुभूति, आंतरिक शरीर पर। यूरोप के कल्पनावादियों के निकट कौन सा भारतीय संप्रदाय आता है? ध्वनि संप्रदाय। तद दोषौ शब्दार्थौ सगुणा वर्णलंकृति पुनः कवापि। काव्य की यह परिभाषा बहुत बहुत बार पेपर में आई है, मम्मट जी ने दी है। ठीक है, नेक्स्ट है आचार्य विश्वनाथ जी के ग्रंथ का नाम साहित्य दर्पण। भरत मुनि जी का नाट्यम रसात्मकम काव्यम है विश्वनाथ जी का। रमणीयार्थ प्रतिपादकः शब्दः काव्यम, काव्य संबंधी परिभाषा दी राज जगन्नाथ जी ने, पंडित राज जगन्नाथ। रस गंगाधर किसका ग्रंथ है? राज जगन्नाथ जी का, जिसमें उन्होंने रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम परिभाषा दी। ननु शब्दार्थो काव्यम, काव्य संबंधी किसकी परिभाषा है? ये है रुद्रट की, बहुत बार पेपर में आती है, मिलान करो में ये सभी आ जाती हैं। शरीरम तावत दिष्ठात व्यवच्छिन्ना पदावली है दंडी जी की। शब्दार्थ शरीरम तावत काव्यम, काव्य की यह परिभाषा दी आनंद वर्धन जी ने। शब्दार्थों सहितौ वक्र कवि व्यापारशालिनी बंधे व्यवस्थितौ काव्यम, ये परिभाषा है कुंतक जी की, अच्छे से आपको याद करनी पड़ेगी, मिलान करो में ये सभी आती हैं। पाश्चात्य आचार्यों ने काव्य की जो परिभाषा दी वह किस पर आश्रित है? वो काव्य के तत्वों पर। और काव्य के तत्व हैं कितने? चार, भाव तत्व, कल्पना तत्व, बुद्धि तत्व और शैली तत्व। भाव, कल्पना, बुद्धि और शैली।
शेक्सपियर ने किसकी प्रधानता मानी है? उन्होंने मानी है कल्पना तत्व की। विलियम वर्ड्सवर्थ ने किस तत्व की प्रधानता मानी है काव्य में? भाव तत्व की। शेक्सपियर कल्पना और वर्ड्सवर्थ भाव। वर्ड्सवर्थ ने काव्य की परिभाषा क्या दी? काव्य शांति के समय में स्मरण किए हुए प्रबल मनोवेगों का स्वच्छंद प्रवाह है। ये उन्होंने वर्ड्सवर्थ जी ने दी। Poetry is the best word in best orders the. Coleridge ने सर्वोत्तम शब्दों का सर्वोत्तम स्थान पर रखना। कॉलरिज की काव्य परिभाषा में काव्य के किस तत्व की प्रधानता है? अभिव्यक्ति। इन्होंने अभिव्यक्ति, वर्ड्सवर्थ ने भाव। कविता जीवन की आलोचना है, ये कहा मैथ्यू आर्नल्ड जी ने। मैथ्यू आर्नल्ड ने काव्य परिभाषा में किसे महत्व दिया? कविता के विषय को। डॉक्टर जॉनसन ने जॉनसन ने कविता की परिभाषा देते हुए लिखा, कविता सत्य और प्रसन्नता के सम्मिश्रण की कला है, जिसमें बुद्धि की सहायता के लिए कल्पना का प्रयोग होता है। डॉक्टर जॉनसन की परिभाषा कैसी है? समन्वयात्मक, बैलेंस्ड है, दोनों चीज़ों को एक साथ। शुक्ल जी ने अपनी काव्य परिभाषा में प्रधानता दी है भाव तत्व को, जिस जो कि वर्ड्सवर्थ ने भी भाव तत्व को ही दी है। बाबू गुलाब राय की परिभाषा है में किस तत्व की प्रधानता है? उन्होंने सभी काव्य तत्वों का समन्वय माना है। कौन सा तत्व कविता का प्रधान तत्व होता है? वो है भाव तत्व। किस तत्व को राग तत्व भी कहते हैं? वो है भाव तत्व। पर्यायवाची हो गया राग तत्व। भाव तत्व की प्रधानता काव्य के किस पक्ष से होता है? अनुभूति पक्ष। काव्य का वह कौन सा तत्व है जो नए नए चित्र उपस्थित कर काव्य के दोनों पक्षों पर बल देता है? वो है कल्पना तत्व, जिसे शेक्सपियर जी ने प्रधान माना है। इसके बाद है काव्य का वह तत्व कौन सा है जो अनुभूति और अभिव्यक्ति दोनों का को औचित्य की सीमा से बाहर नहीं जाने देता, वह है बुद्धि तत्व। शैली तत्व का संबंध किससे है? अभिव्यक्ति से। शैली का संबंध अभिव्यक्ति से। भाषा शैली हम कहते हैं अभिव्यक्ति से। काव्य का वह कौन सा तत्व है जिसमें मानसिक पक्ष मौजूद रहते हुए भी बल बाह्य कलात्मक पक्ष पर होता है? वो है शैली तत्व। वह कौन सा काव्य तत्व है जिसका उद्देश्य अभिव्यक्ति को सरल से सरल, उत्कृष्ट से उत्कृष्ट, वक्र से वक्र और आकर्षक से आकर्षक बनाना है? वो है शैली तत्व, यानी कि बाह्य पक्ष। भरत के अनुसार, आचार्य भरत जी के अनुसार काव्य के प्रयोजन कौन कौन से हैं? धर्म, यश, आयु, हित और उपदेश। धर्म, यश, आयु, हित और उपदेश। आचार्य दंडी ने काव्य प्रयोजन कितने माने हैं? उन्होंने माने हैं दो, ज्ञान और यश। इसको वैसे ज्ञान एवं यश कहना चाहिए क्योंकि ये ज है। वामन जी के अनुसार काव्य प्रयोजन दो, प्रीति और कीर्ति। प्रीति और कीर्ति। हेमचंद्र जी ने आनंद, यश और कांतोपदेश। आनंद, यश और कांतोपदेश। तो ये थे हमारे काव्य शास्त्र से संबंधित 50 प्रश्न। अब हम आगे जो पेपर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और प्लीज़ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें अपने फ्रेंड्स में, ताकि हम और अच्छा सा कंटेंट आपके लिए लेके आएँ। और हम टोटल 200 प्रश्नों को करेंगे। Thank you, best of luck. Subscribe ज़रूर।